नमस्कार, RAS में चेनित सभी अभियर्टियों को मेरी तरब से बहुत-बहुत सुबकाम नाई और बहुत-बहुत बधाई हम बात करतें RAS की, RAS में बहुत सारी विद्यारतियों सेलेक्ट हो गए, बहुत खुसी का माहूल है हम सब के लिए भी बहुत अच्छी बात है, और उन सब से मैं यही कहना चाहूँगा कि भविसे में ऐसा काम करो, कि किसी भी गरीब का कोई हग छीना नहीं जाए जहां तक आप से possible हो, ऐसा सब आप करेंगे, यह मैं आसा भी करता हूँ अब बात करतें, आरेस के लिए, और भी बातें, बहुत सारी बातें में एको डिसकस करनी है तो बेटा, आरेस में हमारी सिक्षा मंतरी है, गोईन सिंग्जी डोटासरा उनकी फैमली से भी बहुत सारे लोग है, वो सलेक्ट हुए है जैसे हम बात करें, उनकी पुतर वद्वा, वो भी सलेक्ट हो चुक है, उनका बेटा वो भी आरेस है और उनकी पुतर वद्वा, उनका भाई और बहन, वो भी आरेस में चैनित हो गए है बहुत-बहुत बदाईयां, उनको बहुत-बहुत सुपकान है क्योंकि अगर हमारी सिक्षा मंत्री है, उनके family से अगर ऐसा कोई करता है, तो हमें बहुत सी प्रेना मिलती है, क्योंकि हम उन लोगों को देखते हैं, कि ये देखो सिक्षा मंत्री हैं, और इनके परिवार में भी लोग कितनी अच्छे से महनत कर रहे हैं, कितनी पढ़ाई कर ये सब बातें देखते हैं, हमें भी बहुत motivation मिलता है, लेकिन मैं थोड़ा सा ओर discuss भी करना चाहूँगा, अब देखो, बात करते हैं जो भी अभियरती, उनके परिवार से select हुए उनके बारे में, तो उनके परिवार में select होने वाले अभियरतों में एक परबाजी हैं, जि आप सयोग का होगे, इतफा का होगे, या फी talent का होगे, ये सब तो आप decide कर सकते हैं, और इतना आप सब लोग जानते भी हैं, उन तिनों ही अभियरतियों कि अगर आप देखोगे interview में, तो सबकी ही 80% marks हैं, हैंड़ेट मेर से 80 marks हैं, वो उन्होंने अचीव की हैं, और 47% के आसपास से थे, 46% थे, और उसके interview की बात करें, तो interview में 63% थे, तो उसका chain नहीं हुआ, कोई बात नहीं, अगली बार अच्छे से मैनत करेंगे, तो उनका भी chain हो जाएगा, लेकिन interview की कुछ बात अलग है, मेरको कुछ ये समझ नहीं है, इसको आप सयोग कहोगे, या इतफाक कहोगे, या टेलेंट कहोगे, या कुछ और कहोगे, कि तीन भाई बहन जिनके equal marks है, how it come possible, 80, 80, 80, हो सकता है, इतफाक हो, आ सकता है, टेलेंट है, टेलेंट तो होता ही है, टेलेंट है, तभी तब इस लिएवल पर पहुँचे है, पर ये clear की है, मेंस clear की, इसको मैं कहीं से नहीं न कार रहा हूँ, लेकिन बात में सिरफ interview की कर रहा हूँ, interview में एक जैसे marks आना इतना बड़ा इतफाक है, इतफाक से भी नहीं हो सकता, जो मेरे को लगता है, अब देखो, हमारी education minister उन्होंने ये कहा है, कि 80% marks लाना, या 80 marks लाना कोई बड़ी बात नहीं है, जिन बच्चों में talent होता हूँ, 80% marks ले आते हैं, interview में भी 80% marks लाना, कोई बड़ी बात नहीं है, मैं उनकोई बात से भी सहमत हूँ, लेकिन अब एक बात देखिएगा, RAS के लिए, जिन अभियर्तियों ने, men's clear की, pre clear की, फिर interview में पहुंचे हैं, उन्होंने कौन से subject से व उन्होंने एक बात यह बोली है, आपने भी देखा होगा, उन्होंने ही कहा कि 80% marks लाना कोई बड़ी बात नहीं है, मैं ही मानता हूँ, बड़ी बात नहीं है, जो विध्यारती अच्छे से preparation करता है, जो अच्छे से मैनद करता है, तो उसके लिए कोई भी चीज impossible होती नही है, या MBBS किया है, या फिर engineering किया है, वो भी इसमें select हुए, अब उनकी graduation में तो वो subject नहीं थे, जो उसके बात में भी वो RAS में select हो गए, अब इस बात को मैं relax करना चारा हूँ, व्यक्याता भरती से, कैसे, उन्होंने वहाँ पर ये बोला, कि BSC करने वाला एक बच्चा, ज कोई इतना knowledge नहीं है, तो जब यहाँ पर RAS बन सकता, कोई विध्यारती इतनी महनत करके, तो वहाँ पर eligible क्यों नहीं है, मेरे तो ये सवाल है, हलांकि मैं इत्तफाक वाले सवाल है, उनकी बात ही नहीं कर रहा, कि वो कैसे है, वो सब आप लोग भी जानते हैं, आ सकते हैं, इत्तफाक बहुत बड़ी बात होती है, हलांकि मैं इत्तफाक में विश्वास नहीं रखता हूँ, लेकिन फिर भी मान लेते हैं, ऐसा होता है, तो आपने कहा कि 80% मार्क्स लाना कोई बड़ी बात नहीं है, तो ये कैसी बड़ी बात हो गई, कि BSC तक पढ़ाई करने के बा उन सबसे पूछना चाओऊगा, जो भी मेरी वीडियो को देख रहें, उन सबसे पूछना चाऊँगा कि क्या यहां पर हमारे साथ में, या क्या आप लोगों के साथ में, क्या हम सभी राजेतान के जितने भी लोगों उनके साथ में नाई हो रहा है, रस इतनी बात है, बवी से क्या बवी से नहीं है, एक बच्चे ने UPSC की त्यारी करने के लिए, या फिर ये मानलो की RAS की त्यारी करने के लिए ही, साइन्स के सब्जेक्ट को छोड़कर बाकी सब्जेक्ट चुन लिया, क्योंकि मानलो की हिस्ट्री ले लिया, तो उसको यहाँ पर GK वगेरा में हेल्फ होती है, वो बच्चा RAS बन सकता है, तो वो व्याक्याता क्यों नहीं बन सकता, बस इतना ही पूछना चाहता हूँ,